दूसर पिछले दो लेसंस के अंदर हम लोग ने स्पॉर्ट हीलिंग ब्रोश टूल और हीलिंग ब्रोश टूल इस्तमाल करने सिखे हमने देखा कि हमने इन दोनों टूल्स के मदद से कितनी आसानी के साथ इमेजस को एड़िट किया, स्केन को ट्रीट किया और एक इमेज को री स्टोर भी किया इस लेसन के अंदर अब हम लोग जिस टूल को इस्तमाल करने जा रहे हैं, वो इन ही दोनों टूल्स के साथ ही अवेलेबल है और बिलकुल इन ही कितना वरकिंग करता है इन से मिलता जुलता टूल है, उसका नाम है पैच टूल दोस्तो पैच टूल भी किसी भी इमेज को एड़िट करने के लिए बहुत ज़्यादा कारामत साबित होता है तो चलते हैं, फोटो शॉप की तरफ और पैच टूल के मदद से इमेजिस को ट्रीट करना सीखते हैं दोस्तो अब मैं आप लोगों को पैच टूल के मदद से फोटो को एड़िट करना सिखाने लगा हूँ अच्छा पिछले दो लेसंस के अंदर हमने जन इमेजिस को ट्रीट किया स्पोर्ट हीलिंग टूल और हीलिंग ब्रश टूल के मदद से उनी दोनों इमेजिस को अब हम पैच टूल के मदद से ट्रीट करने की कोशश करेंगे तो चलें देखते हैं पैच टूल को किस तरह से इस्तमाल किया जाता है दोस्तों ये देखें वो जो इमज पहले हमने ट्रीट किया था स्पोर्ट हिलिंग ब्रश टूल के मदद से उसी को मैंने जेपैक बना के यहां पर रख लिया है और आपको याद होगा इस फेस के अंदर पहले कुछ स्पोर्ट अवेलिबल थे जो के हमने स्पोर्ट हिलिंग ब्रश टूल के मदद से साफ कर दिये थे तो लहाजा अब हम क्या करेंगे कि हम इसके उपर पैच टूल का इस्तमाल करेंगे जोस्तों पैच टूल की शॉट की भी जे है जिसना से स्पोर्ट हिलिंग ब्रश टूल और हिलिंग ब्रश टूल की थी यह इन दोनों टूल के नीचे यहां पर हमारे पास अवेलिबल है जी पैच टूल अच्छा पैच टूल जैसे के इसके नाम से वाज़ है कि ये एक patch की सूरत में काम करता है बेसिकली ये एक जगा से patch को हम patch tool के मदद से select करते हैं और दूसरी जगा पर जाके उसको हम clone कर देते हैं देखिए का ज़रा जिसरा for example हम इसको zoom करते है image को और यहां से कोई area हम select करते हैं अब दोस्तों ये जो area मैंने select किया है इस area पे जहां पे जाके मैं छोड़ूँगा वहां से pixels इस area पे basically copy हो जाएंगे यानि कि मैंने इस image को treat करना है और यहां से मिसाल के तौर पे मैं यहां पे लेके आया अब यहां के जो pixels थे वो इस वाले area में जो मैंने selection ली थी इस वाले area में duplicate हो गए है copy हो गए है एक patch की सूरत में जैसे यह देखें मैं यहां से आपको थोड़ा सा area लेता हूँ इसको नीचे ड्राग करता हूँ यह आप देख सकते हैं यह आपको screen पे नजर आ रहा होगा इस वक्त यह जब हम नीचे की तरफ लेके जाते हैं तो यह basically नीचे के pixels को उठा के उपर replace कर रहा है ठीक है जी इस तरह से हम किसी भी area को क्या कर सकते हैं यह थोड़ा सा यहां से skin का हमें problem आ गया तो हम कोशिश करेंगे कि हम कुछ ऐसे area से select करें और ऐसे area पे जाके हम उसको रखें कि हमारी जो skin है वो distraught ना हो इस तरह से हम छोटे छोटे spots को लेते जाएंगे जिनको के हमारे लिए spot healing brush tool यह देखें और healing brush tool के मदद से treat करना थोड़ा सा difficult था यह देखें यह dark वाले areas थे और यह हम spot healing और healing brush tool के मदद से हमने इनको नहीं किया था इनको अब हम इन areas को यहां से patch tool के मदद से बहुत असानी से treat कर सकते हैं अच्छा एक और बात आप लोगों ने note किया होगा कि spot healing brush tool और healing brush tool में मैंने नई layer बनाई थी जबके इस में patch tool में मैं इसी अपनी original layer के उपर ही काम कर रहा हूँ इसकी क्या वज़ा है दोस्तों इसकी वज़ा यह है healing brush tool के अंदर हमारे पस यहां पे sample all layers की option मौजूद नहीं है इसमें हमारे पास important option है यहां पे diffusion की है हम diffusion जो है हम select कर सकते हैं और यहां से हम source को click करके रखेंगे तो दोस्तों क्योंके यहां पे हमारे पास patch tool में sample all layers की option नहीं है लहाजा हम क्या करते हैं जो हमारी original layer है उसी के उपर ही हमें working करनी पड़ती है हम नई layer पे नई layer बनाके उसके उपर working नहीं कर सकते new layer पे या transparent layer पे patch tool अपलाई बेसिकली नहीं होता इदर से हम कोई भी area patch की सूरत में select करते हैं और जहां पे जाके हम अपना mouse जो है उसको छोड़ते हैं आप देख रहे हैं कि वहां के pixels यहां पे इस area में copy हो जाते हैं दोस्तों यह patch tool जो है इसका एक बहुत बड़ा फाइदा यह है कि इसकी मज़से हम बहुत speed के साथ बहुत जल्दी से अपने images को जो है वो बहतर बना सकते हैं और treat कर सकते हैं यह देखें यह वाला image था इसके अंदर हमने कुछ पहले की निस्पते इसको बहतर किया है यह वाला area भी ज़रा थोड़ा सा गड़बड है इसको मज़ीद किया जा सकता है patch tool के मेंदा से लेकिन फिल हाल अब मैं जाओंगा दूसरे अपने image की तरफ दोसरों यह आपको याद होगा कि healing brush tool को practice करते हुए हम लोगों ने यह जो image था इसको restore किया था इसके अब मैंने आप लोगों के लिए JPEG मना के रखी हुई है और अब हम क्या करते हैं कि अब हम इसी image के उपर patch tool का इस्तमाल करके देखते हैं यहां से यह देखे हैं हमारे पास बहुत सारे ऐसे areas available हैं जहां पर हम patch tool की मदद से बहुत असानी के साथ ने picture को बेतर होना सकते हैं अच्छा दोस्तों एक थोड़ा सा इसमें जो गड़बड है जिसका आपको ध्यान रखना है जैसे यह अभी मुझे problem आया यह देखें यह dark and light इसमें जब हम अकठे select कर लेते हैं dark areas और light areas तो फिर थोड़ा सा हमें परिशानी का सामना करना पड़ता है तो लहाज़ा आपने darks और lights का इसमें कफी ज़्यान रखना है क्योंके बादों का speed में काम करते हुए हम dark areas को light areas पे और light वाले areas को dark वाले areas पे जाके हम copy कर देते हैं जो के हमने नहीं करना वरना हमारा image जो है वो थोड़ा सा disturb हो जागा जनाब अच्छा आप यह देखें इसमें कितनी असानी से हम बड़े-बड़े patches बनाके multiple यह देखें areas को हम बड़े-बड़े पैस्टूल का मैं आपको बता चुका हूँ जैसे कि आप इस वक देख भी सकते हैं आपको अंदाजा भी हो रहा होगा इसका फाइदा यह है कि इसकी मदद से काम बहुत speedy हो जाता है और हम जल्दी से किसी भी area को बड़े सारे area को पकड़के हम patch tool की मदद से बहुत easily treat कर सकते हैं बाद जोगात ऐसी कुछ areas आजाते हैं जिनको थोड़ा सा आपको detail में working करनी पड़ती है जैसे यह भी color के उपर light का issue आ रहा था इनको हम थोड़ा सा छोटे patches में जाके देखेंगे यह देखें दोस्तों यह हमारे image थोड़ा सा हिल गया था इसको हम adjust कर देते हैं और यह देखें जी यह बड़ा सारा patch पकड़के कितने असानी से मैंने remove कर दिया और यह देखें यह देखें फोर इस नशीट यह असानी से मैंने इस उल्प की मतन liability project month और सब्सक्राइ्ट तो ये देखें इस image में यह जो कुछ थोड़ा बहुत पहले के निसपत प्रादम रहे थीजा आँड़ा भूँ है अब ये इमज जो है वो तकरीबन काफी हद तक जो है वो नीट क्लीन हो चुक है सवाए बस ये एक थोड़ा सा एरिया है इसके बार में मैंने आपको बताया था कि आगे हम एक और टूल के मदद से इसको करेंगे तो दोसों यहाँ पर हीलिंग टूल है हमारे यहाँ पर षखत्म होते हैं हम सपोर्ट हीलिंग ब्रॉच टूल हीलिंग ब्रष टूल और पैस टूल को बदी डेटेल में देख चुके हैने तो आप लोगों ने ये करना है कि आपने कुछ इमजिस नहें वो कठे करने हैं जिनके अंदर कुछ ऐसे स्पोर्ट हों या कुछ ऐसे एरियास हों कुछ पुरानी तस्वीरें अपनी अकठी करें और उनको इन तीनों टूल्स की मदद से ट्रीट करें और एडिट करें आने व झाल